M A semester four paper E C चार सौ एक। जूही की कली। जूही की कली कविता छायावाद के चार प्रमुख स्तंभों में दूसरे प्रमुख स्तंभ कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की सन 1916 में लिखी गई सर्वप्रथम कविता है। इस कविता की रचना अर्धरात्रि में शमशान घाट में की गई थी। जूही की कली वसंत से ग्रीष्म तक खिलने वाली सुगंधित पुष्प है। इसी जूही की कली का मानवीकरण अर्थात मानव के रूप में चित्रण कवि निराला ने बहुत ही सौष्ठव के साथ किया है। इस कविता को प्रकाशित करने के लिए कवि निराला इसे लेकर सरस्वती पत्रिका के संपादक आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के पास गए थे, किंतु आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी शिष्टता एवं अनुशासन के नियमों से बंधे हुए स्वरूप थे। अतः उन्होंने इस कविता में श्रृंगार रस की अधिकता को देखते हुए इसे प्रकाशित करने से इनकार कर दिया। अब हम इस कविता पर आते हैं, इसके अर्थ भावार्थ पर आते हैं। इसके प्रारंभिक भाग में सबसे पहले देखें जूही की कली। इस कविता में एक नवयुवती नायिका के रूप में जूही की कली को प्रस्तुत किया गया है। पवन नायक है। कविता में प्रकृति का चित्रण प्रथमांश में वियोग श्रृंगार के लिए हुआ है। वहीं जब कविता आगे बढ़ती है, संयोग श्रृंगार की भावभूमि पर आध्यात्म को स्पर्श करती दिखाई देती है। स्वयं कवि निराला के शब्दों में जूही की कली तथा पवन नायक का मिलन तमसो मा ज्योतिर्गमय को लेकर उतारी गई एक तस्वीर है। कवि का कहना है, अर्धरात्रि की नीरवता और निस्तब्धता के बीच निर्जन एकांत वन की एक लता पर बिछे पत्तों की सैया पर वह जूही की कली प्रगाढ़ निद्रा में मग्न थी। विजन वन वल्लरी पर सोती थी सुहाग भरी स्नेह स्वप्न मग्न अमल कोमल तनु तरुणी जूही की कली। दृगबंद किए शिथिल। वह प्रिय के प्रेम में डूबी हुई मधुर क्रीड़ाओं तथा स्नेह युक्त प्रेमालापों से युक्त स्वप्न का आनंद ले रही थी। कवि आगे कहते हैं, गौरवर्णा जूही की कली रूपी युवती का शरीर अति सुकोमल है। वह प्रिय को याद करते करते थकी हुई गंभीर निद्रा में लीन हो गई। प्रिय के वियोग में अभी वह अविकसित कली ही है। उधर दूर दक्षिण देश में मलयानिल पवन, जो कली का प्रिय है, अपनी प्रिया का वियोग बहुत कठिनाई से झेल रहा है। वह भी विरह विदग्ध है। कवि का कहना है, वसंत की मादकता चारों ओर छाई हुई थी। जूही की कली नायक मलयानिल को याद करते हुए उसी में उन्हीं यादों में डूबी सो गई। स्वप्न में भी उन्हीं यादों को देखकर वह विभोर हो रही है। उधर प्रदेश में मलयानिल भी विरह व्याकुल हो उठा है। इन प्रारंभिक पंक्तियों में कवि प्राकृतिक उपादानों, जूही की कली और मलयानिल पवन के रंग रूपों में मानवीय क्रियाकलापों का सजीव चित्रण किया है। यह छायावादी काव्य शिल्प का अनुपम उदाहरण है। जूही की कली को अमल कोमल तनु तरुणी तथा पवन को विरह मधुर मलयानिल विरह विधुर मलयानिल कहकर दोनों का मानवीकरण किया गया है। आगे कवि ने जूही की कली की दशा का चित्रण करने के पश्चात विरह विधुर नायक पवन की व्याकुलता और प्रेमातुरता का चित्रण करता हुआ कहता है, पवन को भी प्रिय संग बिताई गई मधुर बातें स्मरण हो रहा है और पवन यादों में, मन में सब बिताई गई अपने पलों को संजोता हुआ प्रियतमा जूही की कली से मिलने को विवश हो जाता है। वह प्रेमोत्कंठा में अधीर हो प्रियतम जूही की कली से मिलने, प्रियतमा जूही की कली से मिलने तीव्र गति से चल पड़ता है। मिलन की उत्कंठा ऐसी है कि उसे मार्ग की कठिनाइयों एवं बाधाओं का भी ध्यान नहीं रहता है। भागता दौड़ता उपवन, सरिस, सर, गहन, गिरी, कानन और कुंज लता पुंजों को पार करता हुआ प्रेयसी कली के पास पहुंच जाता है। पहुंचकर प्रियतमा कली के साथ केली क्रीड़ा में निमग्न हो जाता है। फलस्वरूप कली का उदासीन मुरझाया मुखमंडल प्रसन्नता से खिल उठता है, अर्थात पवन के स्पर्श से कली प्रस्फुटित होने लगती है। कवि का कहना है, नायक पवन जूही की कली के गाल, नायक पवन जूही के कली का गाल चूम कर उसे जागृत करना चाहता है, किंतु उस कली की नींद नहीं खुलती है। तब उस अधीर नायक पवन आवेश में आकर निर्दयता निष्ठुरता के साथ उस सुंदर कोमलांगी सुकुमार कली के शरीर को झकझोर देता है, उसके गोरे गाल कपोलों को भी मसल देता है। इस पर जूही की कली चौंक कर चकित हो जाग जाती है। प्रियतम पवन को अपनी सेज के निकट पास निकट पाकर प्रसन्न हो हंसने लगती है। कवि की पंक्ति है, निर्दय उस नायक ने निपट निठुराई की कि झोंकों की झाड़ियों से सुंदर सुकुमार देह झकझोर डाली, मसल दिए गोरे कपोल गाल, चौंक पड़ी युवती चकित चितवन निज चारों ओर फेर।
कवि का कहना है, जूही की कली अपना मुख नीचे झुकाकर हंसने लगी और प्रियतम पवन के साथ फिर प्रेमालाप भरे केली क्रीड़ा में निमग्न हो गई। हेर प्यारे को सेज पास, नम्र मुख हंसी खिली, खेल रंग प्यारे संग। यहाँ आकर के कविता का अंत होता है। कवि किंतु कवि निराला कविता के अंत के साथ साथ एक मानवीय आवेग का जो सूक्ष्म मनोवैज्ञानिक चित्रण प्रस्तुत करते हैं, वह देखने लायक है। नायक पवन को निर्दयी निष्ठुर कहकर सुकुमारी जूही की कली के प्रति इसमें कवि सहानुभूति प्रकट करते हैं। यह सहानुभूति कवि की नारी के प्रति सहानुभूति को कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष रूप से स्पष्ट करती है। निराला जी की यह कविता छायावादी शैली की अनुपम रचना है। इसकी भाषा शैली सरल सहज प्रवाहपूर्ण है। अभिधात्मक अभिधात्मक शैली में लिखी गई यह रचना प्रकृति के स्वरूप को जहाँ एक ओर पूर्ण सौंदर्य के साथ हमारे सामने रखती है, वहीं छायावाद की विशेषताओं को अपने में लिए हुए स्थूलता के, के से सूक्ष्मता की ओर अवगाहन कराती भी है। धन्यवाद।